हेलो एवरीवन, ये वीडियो है भारतीय संविधान के पार्ट नंबर फाइव का। इसमें हम बात करेंगे राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत की। तो let's start. राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन कहाँ किया गया है? संविधान के भाग चार में किया गया है। अनुच्छेद थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक। ठीक है, पार्ट तो है फोर, मतलब भाग चार में नीति निर्देशक सिद्धांतों का वर्णन है और अनुच्छेद है छत्तीस से इक्यावन तक। कहाँ से लिए गए हैं? इसकी प्रेरणा आयरलैंड के संविधान से ली गई है। ठीक है, आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत लिए गए हैं। इसे न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता, यानी इसे वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है। अगर हमारे नीति निर्देशक सिद्धांत के हिसाब से हम हमारी स्टेट नहीं चलता तो इनको हम कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते। ठीक है, न्यायालय द्वारा प्रवर्तित नहीं किया जा सकता इनको। आगे देखिए, अनुच्छेद अड़तीस क्या कहता है। ठीक है, राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा जिससे नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा। ठीक है, आर्टिकल थर्टी एट हमें कहता है सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा। कैसे? सामाजिक व्यवस्था बनाएगा इस तरीके की जिससे सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा। ठीक है, आर्टिकल थर्टी नाइन का क्या बोलता है? देखो, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता। कई बार पूछा जाता है निःशुल्क विधिक सहायता का आर्टिकल कौन सा है? थर्टी नाइन का। ठीक है, समान कार्य के लिए समान वेतन की व्यवस्था इसी में है। ठीक है, थर्टी नाइन का कौन कौन सी बात करता है? समान न्याय, निःशुल्क विधिक सहायता और समान कार्य के लिए समान वेतन। ठीक है, अब है थर्टी नाइन ख, आर्टिकल थर्टी नाइन ख, ये क्या बात करता है? सार्वजनिक धन का स्वामित्व तथा नियंत्रण इस प्रकार करना ताकि सार्वजनिक हित का सर्वोत्तम साधन हो सके। तो क्या बात कर रहा है? सार्वजनिक धन का स्वामित्व तथा नियंत्रण, इसकी बात कौन करता है? थर्टी नाइन ख करता है। थर्टी नाइन ग क्या बात करता है? धन के समान वितरण की। ठीक है, तो देखिए थर्टी नाइन में हमने तीन क्लॉज यहाँ पर पढ़े हैं, थर्टी नाइन क, ख और ग। क में क्या बात है? सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनमें प्रिलिमिनरी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं। निःशुल्क विधिक सहायता और समान न्याय की बात कर रहा है और समान कार्य के लिए समान वेतन, ये तीन बात है थर्टी नाइन क में। थर्टी नाइन ख क्या बात कर रहा है? सार्वजनिक धन का स्वामित्व तथा नियंत्रण। ठीक है, इस प्रकार करना ताकि सार्वजनिक हित का सर्वोत्तम साधन हो सके। थर्टी नाइन ग क्या बात कर रहा है? धन के समान वितरण की। ठीक है, अब देखिए अनुच्छेद चालीस, चालीस में क्या बताया है? ग्राम पंचायतों का संगठन। ठीक है, ग्राम पंचायतों का गठन करना है, ये बताया आर्टिकल फोर्टी में। आर्टिकल फोर्टी वन क्या कहता है? कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार।
ठीक है, फोर्टी वन बात करता है कि कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार है। अनुच्छेद फोर्टी टू क्या बात करता है? काम की न्याय संगत और मानवोचित दशाओं, ठीक है, न्याय संगत दशाएँ और मानवोचित दशाएँ होनी चाहिए कार्य की, और प्रसूति सहायता का उपबंध। अब ये प्रसूति सहायता भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रसूति सहायता किसमें दिया गया है? आर्टिकल फोर्टी टू में, ठीक है। अनुच्छेद फोर्टी थ्री देखिए, कर्मकारों के लिए निर्वाचन, मजदूरी एवं कुटीर उद्योग को प्रोत्साहन, ठीक है। कर्मकार यानी जो कार्य करते हैं, मजदूर होते हैं, उन, उनके लिए निर्वाचन, मजदूरी और कुटीर उद्योग को प्रोत्साहन। इसमें है कुटीर उद्योग को प्रोत्साहन, ये किस आर्टिकल में दिया गया है? आर्टिकल फोर्टी थ्री में। देखिए अनुच्छेद फोर्टी फोर देखिए, नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता कहाँ दी गई है? फोर्टी फोर में। ऐसे याद करो, देखो फोर फोर मतलब ये दोनों समान है, तो समान की बात कहाँ कही गई है? समान सिविल संहिता, आर्टिकल फोर्टी फोर। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अनुच्छेद फोर्टी सिक्स, अब आप कहोगे फोर्टी फाइव कहाँ गया? जो इम्पोर्टेंट है, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं सब वही लिए गए हैं, ठीक है। अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्बल वर्गों के शिक्षा और अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि करना। अनुच्छेद फोर्टी सिक्स बात करता है जो एस टी, एस सी और जो भी दुर्बल वर्ग हैं उनकी शिक्षा और अर्थ संबंधी यानी धन संबंधी हितों की अभिवृद्धि करना। तो जो अनुसूचित जाति जनजातियों की बात की गई है वो कहाँ की गई है? आर्टिकल फोर्टी सिक्स में। आर्टिकल फोर्टी सेवन देखिए, पोषाहार स्तर और जीवन स्तर को ऊंचा करने और लोक स्वास्थ्य का सुधार करने का कर्तव्य है राज्य का। क्या क्या है? पोषाहार का स्तर, जीवन स्तर को ऊंचा करना और लोक स्वास्थ्य का सुधार करना, आर्टिकल फोर्टी सेवन। आर्टिकल फोर्टी एट क्या बात करता है? कृषि एवं पशुपालन का संगठन, ये भी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद फोर्टी एट कृषि एवं पशुपालन के गठन की बात करता है। अनुच्छेद फोर्टी एट का क, पर्यावरण संरक्षण, संवर्धन और वन एवं वन्य जीवों की रक्षा, ठीक है। अनुच्छेद फोर्टी एट का बात करता है पर्यावरण का संरक्षण, संवर्धन और वन और वन्य जीवों की रक्षा। फोर्टी नाइन देखिए, आर्टिकल फोर्टी नाइन, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण। आर्टिकल फिफ्टी, कार्यपालिका का और न्यायपालिका का, न्यायपालिका का पृथक्करण, ठीक है। अनुच्छेद फिफ्टी बात करता है कार्यपालिका और न्यायपालिका पृथक पृथक रोल होगा इनका। अनुच्छेद फिफ्टी वन, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि, अनुच्छेद फिफ्टी वन बात करता है, ठीक है, किसकी? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना। उपयुक्त अनुच्छेद के अतिरिक्त कुछ ऐसे अनुच्छेद भी हैं जो राज्य के लिए निदेशक सिद्धांत के रूप में कार्य करते हैं।
ठीक है, राज्य को निर्देश देने का काम करते हैं। जैसे कौन कौन से हैं, 350 का और 351। तो 350 का में क्या है, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना, और अनुच्छेद 351 हिंदी को प्रोत्साहन देना। ठीक है, मतलब ऐसे कुछ अनुच्छेद जो कि राज्य को निर्देश देते हैं, निदेशक सिद्धांत के रूप में कार्य करते हैं, वो कौन से, 350 का और 351। 350 का है प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना, और 351 हिंदी को प्रोत्साहन दिया जाएगा। तो ये थे हमारे राज्य के नीति निदेशक तत्व जो कि भाग चार में दिए गए हैं, अनुच्छेद 36 से इक्यावन में। अब हम बात करेंगे मौलिक अधिकार जो हमने पिछले वीडियो में देखे थे और नीति निर्देशक तत्व जो हमने अभी देखे हैं, इन दोनों में क्या अंतर है। देखिए, नीति निर्देशक सिद्धांत है आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं, जबकि मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से, उसको आयरलैंड के संविधान से लिया गया है नीति निर्देशक तत्वों को। नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन कहाँ है? इसका वर्णन संविधान के भाग चार में किया गया है, जबकि मौलिक अधिकार का वर्णन संविधान के भाग तीन में किया गया है। ठीक है, नीति निर्देशक सिद्धांतों को लागू कराने के लिए न्यायालय नहीं जाया जा सकता, जबकि मौलिक अधिकार को लागू कराने के लिए न्यायालय की शरण ले सकते हैं। डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट चले जाओ, ठीक है, अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन हुआ है तो। नीति निर्देशक सिद्धांत यह समाज की भलाई के लिए है, ठीक है, पूरे समाज की भलाई के लिए है नीति निर्देशक सिद्धांत, जबकि मौलिक अधिकार व्यक्ति के अधिकार के लिए है। ठीक है, किसी भी एक व्यक्ति के अधिकार का भी हनन होता है तो वो चैलेंज कर सकता है, कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकता है। नीति निर्देशक सिद्धांत के पीछे राजनीतिक मान्यता है और मौलिक अधिकार के पीछे कानूनी मान्यता है। ठीक है, नीति निर्देशक सिद्धांतों के पीछे क्या है, राजनीतिक मान्यता, और मौलिक अधिकारों के पीछे कानूनी मान्यता। नीति निर्देशक तत्व सॉरी नीति निर्देशक सिद्धांत सरकार के अधिकारों को बढ़ाता है और जबकि मौलिक अधिकार सरकार के महत्व को घटाते हैं। यह नीति निर्देशक सिद्धांत है राज्य सरकार के द्वारा लागू करने के बाद ही नागरिक को प्राप्त होता है। ये जो नीति निर्देशक सिद्धांत है, क्योंकि ये लागू नहीं किए गए अभी तक, तो ये राज्य सरकार को जब तक ये लागू नहीं किए गए हैं ये नागरिकों को प्राप्त नहीं हो सकते, जबकि मौलिक अधिकार क्या है, नागरिकों को स्वतः ही प्राप्त हो जाते हैं। ये थे हमारे नीति निर्देशक सिद्धांत और मौलिक अधिकारों में डिफरेंस। यही इस वीडियो को अब मैं एंड करूंगी और इससे आगे नेक्स्ट पार्ट लाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.